Students, आप सबका स्वागत है हमारे channel Amplitude Studies two point zero में। देखिए, applied_physics की क्लास है और पिछली क्लास में हम आपसे डिस्कस कर चुके थे कि एस आई सिस्टम में जो units ली गई हैं सेवन प्लस टू, तो उनके क्या डेफिनेशंस हैं और क्या कौन कौन से units हैं वो वो सब आपको याद रखनी थी, उनके ऊपर क्वेश्चन पेपर में आता है। और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो लंबाई, द्रव्यमान और समय है, इनके कुछ व्यावहारिक मात्रक भी चलते हैं। बाकियों के नहीं पढ़ने हैं, लेकिन इन तीन में कुछ कुछ आपको ध्यान रखने चाहिए क्योंकि वो इतने इंपॉर्टेंट हैं कि आ सकते हैं पेपर में। डेफिनेशंस उनकी दो दो नंबर में आ सकती हैं, एक एक नंबर में उनसे रिलेटेड छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो उन्हीं में जैसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें में बात करें तो हमारे पास ये प्रकाश वर्ष है जैसे, ठीक है ना, खगोलीय मात्रक है, पैरालैक्टिक second यानी कि parsec है, प्रकाश वर्ष व parsec में संबंध, ये कुछ ऐसी छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपसे दो दो नंबर में अलग से पूछी जा सकती हैं या फिर एक एक नंबर में मल्टीपल चॉइस में पूछी जा सकती हैं। सेम ऐसे ही द्रव्यमान के केस में chandrashekhar limit है, kwintol है या इस तरह की चीज़ें हैं। समय में भी अगर आप देखें तो वर्ष, माह, ये तो सब आप जानते ही जानते हैं, बाकी सब जानते हैं, बस ये जो चार पांच चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं स्क्रीन पे, ये आप जो है वो नहीं जानते हैं, तो ये हमें पढ़नी है। लेकिन इससे पहले हम लंबाई के कुछ और मात्रक भी पढ़ लेते हैं जो कि मीटर के अलावा चलते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमारे पास वन किलोमीटर, ये किलोमीटर में जो है वहाँ पे ये ten to the power three metre होता है। एक्चुअली किलो जहाँ भी लग जाए ten to the power three को इंडिकेट करता है, ये आप ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद डेसीमीटर, तो डेसी जहाँ भी लग जाए ten to the power minus one को निरूपित करता है। मीटर के आगे लगा दिया है तो ten to the power minus one metre हो गया। सेंटीमीटर, तो सेंटी जो है वो ten to the power minus two को रिप्रेजेंट करता है, तो ये ten to the power minus two metre बन जाएगा जाकर के। मिलीमीटर, तो milli ten to the power minus three को निरूपित करता है। अब बात आती है micron की। <clears throat> micron का दूसरा नाम माइक्रोमीटर भी होता है। तो माइक्रोमीटर और micron में क्या फ़र्क है? micron जो है वो स्पेशली अगर लिख दिया तो लेंथ के लिए ही है, वैल्यू इसकी ten to the power minus six metre होगी। और अगर माइक्रोमीटर लिख दिया तो ये प्रीफिक्स लगा के लिखा है, micro means ten to the power minus six, अब एम लगा है तो मीटर हो गया ये। second लगाया होगा यहाँ पे म्यू एस, तो माइक्रो second हो जाएगा, तो उसका मतलब ten to the power minus six second हो जाएगा। तो माइक्रो एक प्रीफिक्स है, जबकि micron जो है वो स्पेशली लेंथ के लिए डेडिकेटेड यूनिट है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और इसमें देखिए ये मिली micron, इसको नैनोमीटर भी कहते हैं, एक नैनोमीटर भी लिख लीजिएगा यहाँ पे। तो मिली micron मतलब ये हो गया, मिली का मतलब ten to the power minus three और micron का मतलब ten to the power minus six, ठीक है ना। तो मीटर, तो यहाँ पे मिला करके ये कितना हो जाएगा, ten to the power minus nine, power जुड़ जाएंगी तो ten to the power minus nine metre हो जाएगा।
ऐसी एंक angstrom, angstrom जो है वो लेंथ के लिए स्पेशली डेडिकेटेड यूनिट है और इसकी value ten to the power minus ten metre होती है। ये आपका प्रकाश की तरंग दैर्ध्य इस रेंज की होती है, तो उनको नापने के काम में आता है। एक्सरे मात्रक जो है ten to the power minus thirteen metre होता है और एक फर्मी जो है वो ten to the power minus fifteen metre होता है। फर्मी का भी यही है जैसे micron का था। फर्मी को टेन फर्मी लिखा है तो ten to the power minus fifteen metre पूरा लेंथ के लिए हो गया, लेकिन अगर फेमेटोमीटर लिखा है तो फेमेटो वर्ड का मीनिंग प्रीफिक्स है, ये ten to the power minus fifteen होता है और मीटर लगाया है तो मीटर लगा दीजिए। kilogram, वैसे kilogram और second में ज़रूरत पड़ती नहीं है इसकी, इसकी लेंथ में ही पड़ती है क्योंकि नाभिकीय लंबाइयाँ जो हैं वो इसी ऑर्डर की होती हैं। तो इस तरह से लंबाई के जो हैं वो थोड़े से मीटर से छोटे और मीटर से थोड़ा बड़े, इस तरह से ये मात्रक जो है हो गए। अब ज़रा हम कुछ मीटर के लेंथ के वैसे मात्रकों पे चलते हैं जो कि पॉपुलर हैं, जो मैंने आपसे स्टार्टिंग में डिस्कस किए थे। देखिए इनमें पहला आता है प्रकाश वर्ष। क्या होता है? प्रकाश द्वारा एक वर्ष में निर्वात में चली गई दूरी को एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। तो प्रकाश ने चलना है, एक वर्ष तक चलना है और कहाँ चलना है? निर्वात में चलना है। तो इस तरह से दूरी जो बनती है वो प्रकाश वर्ष कहलाती है। सबसे पहले तो यही एक नंबर में पूछ दिया जाता है कभी कभी कि प्रकाश वर्ष किस भौतिक राशि का मात्रक है, क्योंकि लोग समझते हैं वर्ष है तो इसका मतलब ये समय का मात्रक होगा, बस यहीं पे गलत हो जाएगा। प्रकाश वर्ष एक्चुअली जो है वो दूरी नापने का यूनिट है। अब वैल्यू कैसे निकलेगी तो देख लीजिए, चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, चाल बराबर दूरी बटे समय। तो समय आपको एक वर्ष ले लेना है, ठीक है, और चाल प्रकाश की चाल यानी कि three into ten to the power eight ले लेनी है, तो इससे दूरी निकल आएगी। तो ये दूरी वन light year हो जाएगी जा करके। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये दोनों चीज़ें चाल और समय गुणा हो जाएगा। तो खैर गुणा करके देखना नहीं है आपको, बस दिखाना है उसको चीज़ को कि हाँ भाई इतना है। लास्ट फाइनल आंसर तो आप याद करेंगे ही करेंगे, nine point four six ten to the power fifteen metre. Otherwise ये दिखाना है तो आप चाहें तो पहले फॉर्मूले लिख दीजिए, चाल बराबर दूरी बटे समय, तो दूरी बराबर चाल गुणे समय, दूरी बराबर चाल गुणे समय, ठीक है। तो चाल कितनी हो गई निर्वात में, three into ten to the power eight, और समय तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, चौबीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो घंटे बन जाएंगे, साठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिनट बन जाएंगे, और फिर साठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो second बन जाएंगे। तो ये हो जाएगा आपका nine point four six ten to the power minus ten to the power fifteen metre, ये प्रकाश वर्ष की वैल्यू आ जाती है। तो ये तो देखिए हमने यहाँ पे आपको ये ये चार्ट एक बनाया है, इसमें सबसे राइट में जो है ये प्रकाश वर्ष आपको बता दिया गया है। अब प्रकाश वर्ष के साथ ही साथ एक और यूनिट पढ़नी पड़ती है जिसे कहते हैं खगोलीय मात्रक। खगोलीय मात्रक को astronomical unit कहते हैं और शॉर्ट में इसे AU कहते हैं।
तो AU जो होता है वो आपका one point five into ten to the power eleven metre होता है। और ये एक्चुअली क्या होती है कि सूर्य से, जैसे सूर्य ये घूम रहा है और इसके चारों तरफ पृथ्वी दीर्घवृत्ताकार कक्षा पे घूम रही है, तो पृथ्वी कभी तो दूर होती है, कभी पास होती है, कभी कुछ और लेंथ, कभी कुछ और डिस्टेंस, कभी कुछ और डिस्टेंस, तो सबका अगर एवरेज ले लें, ठीक है ना, तो वो आपका खगोलीय मात्रक बनता है। तो अगर कभी इसकी परिभाषा लिखनी पड़े तो मैं जो बोल रहा हूँ वो लिख लेंगे आप कि सूर्य से पृथ्वी की औसत दूरी, ठीक है ना, सूर्य से पृथ्वी की दूरी नहीं लेनी केवल, क्योंकि दूरी तो अलग अलग रहती है, औसत दूरी जो है वो वन astronomical unit कहलाती है। और उसके नीचे इसकी वैल्यू लिख देंगे one A U is equal to ten one point five ten to the power eleven metre. इसके बाद parsec आता है। तो parsec जो है वो आपका आ, कैसे डिसाइड होता है, हमें हल्का सा पढ़ना है, इसमें ज़्यादा नहीं पढ़ना है इसमें। तो ये देखिए इसमें डेफिनेशन जो बनाई गई पहले इसे समझिए। वन AU की दूरी के बराबर का चाप, ये जो हमने सूर्य से पृथ्वी तक की दूरी ली थी औसत, इतनी लेंथ का अगर हमारे पास कोई चाप है, चाप मतलब वही कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या वाला, तो ये इतना बड़ा वन AU के बराबर का अगर हम चाप ले लें तो जितनी दूरी पे एक second, ठीक है ना, एक के ऊपर दो ये इस तरह कॉमास लगेंगे, तो एक second का कोण अंतरित करता है, वह दूरी वन parsec कहलाती है। ये वन AU का लेंथ जो है वो जितनी दूर जा करके एक second का एंगल अंतरित करेगा वो दूरी वन parsec कहलाती है। ये इसकी डेफिनेशन बनती है जाकर के। अगर हम इसको कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या से करें तो ये हो जाएगा theta is equal to S upon R, तो ये चाप हो गया एस और डिस्टेंस हो गई आर, तो यहाँ से कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। अब ये ध्यान ध्यान दे लीजिएगा कि जरा सी लेंथ अगर होती है तो जैसे यहाँ तक अगर वो तीस डिग्री एंगल लग बना रही है तो दूरी बढ़ा दें तो तीस का फिर वो बीस रह जाता है, और दूरी बढ़ा दें तो बीस का फिर वो दस ही रह जाता है। तो जैसे जैसे दूरियां बढ़ती हैं जो डाला गया कोण होता है वो कम होता जाता है। अब इसमें क्या है, यहाँ से सूर्य तक की दूरी को तो लेना है आपने चाप, और फिर उसके बाद वो कितनी दूरी पर एक second का कोण बनाएगा। बहुत से बच्चों को नहीं पता होगा कि second का मतलब तो समय होता है, कोण में कैसे ले रहे हैं, तो ये भी आप ध्यान दे लीजिए, पहली बार आप देख रहे होंगे इस चीज़ को कि एक डिग्री जो होता है, जैसे नब्बे डिग्री का कोण बनाते हैं आप, सबसे छोटा छोटा चांदे में जो ले सकते हैं वो एक डिग्री होता है, उस एक डिग्री के भी साठ बराबर भाग कर दिए जाएँ तो एक डिग्री is equal to साठ मिनट होता है, और उसमें से भी एक टुकड़ा उठा लिया जाए एक मिनट और उसमें देखे जाए तो साठ second होते हैं। तो ये जो मिनट और second है ये कोण के हिस्से होते हैं, उसी एक कोण के एक डिग्री कोण के जो है वो साठ साठ हिस्से और कर लिए तब वन second एंगल आता है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक second कितना छोटा होगा और उतना एंगल सबटेंड करना है तो जितनी दूरी पे वो कर पाएगा उसी को वन parsec कहते हैं। इसकी वैल्यू जो है वो one P C equal to three point zero eight ten to the power sixteen metre, ये होती है इसकी वैल्यू।
ठीक है। और ये आपका light year से भी बड़ा होगा जा करके, light year, astronomical unit, इन सब से बड़ा जो है वो वन parsec होता है। अब इसमें कंपैरिजन भी आ जाता है कभी कभी कि प्रकाश वर्ष और parsec में संबंध क्या है। तो आप एक parsec और एक light year की वैल्यू को डिवाइड कर देंगे, ये देखिए दोनों हमने पढ़ी हुई हैं, तो थ्री पॉइंट टू सिक्स आता है, तो इसका मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो one parsec is equal to three point two six light year. तो parsec और light year में संबंध एक नंबर में पूछा जा सकता है कि कितना होता है, तो थ्री पॉइंट टू सिक्स जो है ऑप्शन दे देंगे आपको, दो गुना, चार गुना, फोर फाइव फाइव गुना, थ्री पॉइंट टू गुना, ऐसे करके, तो जो नियरेस्ट होगा वो आपको सेलेक्ट करके रखना पड़ेगा। तो इससे पता भी लग जाएगा कि light year का जो तीन गुना है लगभग जा करके वो parsec बनता है। तो अगर हम ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि parsec, astronomical unit और light year तीनों में कौन सबसे बड़ा मात्रक है, तो parsec सबसे बड़ा है। सबसे छोटा कौन है इन तीनों में, तो खगोलीय मात्रक है क्योंकि वो ten to the power eleven metre ही है केवल, ठीक है ना। इन इससे बड़ा वो प्रकाश वर्ष है क्योंकि उसमें ten to the power fifteen है, और उससे बड़ा ये है क्योंकि इसमें ten to the power sixteen है। तो इस तरह से ये कुछ दो तीन डेफिनेशन हो जाती हैं जो कि पेपर में पूछे जाने के चांस रहते हैं। इसके बाद द्रव्यमान की अगर बात करें तो देखिए वन मीट्रिक टन में वन kwintol आपने सुना होगा सौ किलो के बराबर होता है, तो one quintal is equal to ten to the power two kilogram लिख दिया है। Metric ton ten to ten से और मल्टीप्लाई कर दें तो ten to the power three kilogram को मीट्रिक टन कह देते हैं। वन gram में ten to the power minus three kilogram होते हैं। वन मिलीग्राम में मतलब ten to the power minus three gram हो जाएंगे, मिली का मतलब ही होता है ten to the power minus three, ठीक है ना। One metric ton is equal to दस kwintol, तो ये तो ऊपर ही अभी पढ़ा था हमने। अगर हम इसमें से दस दस अलग कर लें तो ten to the power two बचेगा, उसे kwintol लिखा जा सकता है। तो मीट्रिक टन को दस kwintol भी कहा जा सकता है। तो ये द्रव्यमान के कुछ और मात्रक हुए जा करके। इसके अलावा देखिए chandrashekhar limit एक द्रव्यमान की यूनिट होती है जो कि मतलब जब हम पढ़ते हैं ये एस्ट्रोफिजिक्स वगैरह चांद तारों के बारे में, तो उसमें ये ज़रूरत पड़ती है। C S L कहते हैं शॉर्ट में। एक चंद्रशेखर सीमा जो है वो सूर्य के द्रव्यमान का वन पॉइंट फोर गुना द्रव्यमान के बराबर होती है। One C S L is equal to ten one point four into ten to the power into sun sun mass. ये इसकी ज़रूरत आपको तब पड़ेगी जब आप black hole के बारे में स्टडी करेंगे, आपके पास सिलेबस में है भी, और वहाँ पर ये बताया जाएगा आपको कि इतने मास वन chandrashekhar limit के अगर ऊपर हैं तो फिर आप जो है वो black hole वगैरह की तरफ स्टार की डेथ के बाद होता है, और अगर आप उससे कम पे हैं तो फिर आपका neutran star या अन्य कोई घटना होती है। तो उसका एक क्राइटेरिया होता है कि इससे ऊपर पे ये होगा, इससे नीचे पे ये होगा, तो वो उस मास के लिमिट को chandrashekhar limit कहा जाता है। अच्छा, मीट्रिक टन तो डिस्कस कर ही चुके हैं, ठीक है ना। तो एक परमाणु द्रव्यमान मात्रक होता है जो केमिस्ट्री में यूज होता है, A M U atomic mass unit, या फिर इसको कहते हैं यू केवल कह देते हैं, शॉर्ट नेम में बता देता हूँ ए एम यू यानी कि एटॉमिक मास यूनिट, या फिर केवल यू कह देते हैं यूनिफाइड यूनिट। तो द्रव्यमान का सूक्ष्म मात्रक है वन ए एम यू जो है one upon twelve of carbon twelve परमाणु का द्रव्यमान, मतलब कार्बन बारह का परमाणु का द्रव्यमान बारह point zero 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 मान लिया और उसका वन अपॉन ट्वेल्व कर लिया, तो ट्वेल्व से वो ट्वेल्व कट के वन आ जाएगा, तो इसी को वन ए एम यू कहते हैं। अगर हम kilogram में देखें तो kilogram कितना होगा जाकर के, तो वन ए एम यू का मतलब one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G ये होता है जाकर के, ठीक है ना। तो ये परमाणु द्रव्यमान मात्रक ये भी द्रव्यमान के लिए यूज़ किया जाता है। इसके बाद समय की बात करें तो समय में देखिए milli second ten to the power minus three second, micro second ten to the power minus six second, nano second ten to the power minus nine second हो सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये कुछ मात्रक थे जो कि जो एस आई सिस्टम के मात्रक हैं उनके अलावा यूज़ किए जाते थे। इनसे छोटे छोटे क्वेश्चंस बन सकते हैं और आपको पता भी होना चाहिए अगर आप फिजिक्स के स्टूडेंट हैं तो आपसे कभी भी ये कहीं भी इसकी ज़रूरत भी पड़ सकती है। तो ये कुछ हमने डिस्कस कर लिया आपके साथ। तो अब हमारा जो है ये सेक्शन कंप्लीट होता है और अब हम नेक्स्ट सेक्शन में नेक्स्ट वीडियो में विमाओं के बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। अभी तक शुरू से जो हमने पढ़े हैं तीन वीडियो, उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो कल वाला था, मतलब पिछला वाला था, जिसमें कि हमने आपसे एस आई सिस्टम की units के बारे में डिस्कशन किया। और अब इसके बाद जो नेक्स्ट डिस्कशन जो इम्पोर्टेंट जिसके बारे में क्वेश्चन पेपर में आ सकता है वो आपका विमाओं के सिद्धांत के ऊपर होता है। तो नेक्स्ट वीडियो से हम विमाओं के सिद्धांत को स्टडी करना स्टार्ट करेंगे। ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि वो लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको जो भी इसके में वीडियो रिलीज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशन आसानी से मिलते रहें। साथ ही साथ हमारा एक Telegram Channel है Amplitude Studies two point zero के नाम से, आप उसे भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप जो है उसमें से भी कोई अपडेट जो है, कोई ऐसा होता है कभी कभी कि समय कम होता है तो हम उस पर दे देते हैं अपडेट, तो उसको भी आप करें। और अगर व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हुए हैं आप हमारे, तो हमें जो है वो seven three seven six two nine two four two four इस नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं, अपना नाम, ब्रांच, कॉलेज, सेमेस्टर बता सकते हैं ताकि हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दें। तो इस प्लेटफॉर्म पर भी अगर आप जुड़े रहेंगे तो फिर कोई भी अपडेट हमारी तरफ से जो दी जाती है वो आपसे मिस नहीं होने पाएगी। तो वीडियो को फिर यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।